नमस्कार जी, स्वागत है आप सभी का Education Guruji में। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं राजस्थान बेरोजगारी भत्ता 2019 वाले टॉपिक को लेकर, जिसमें राजस्थान में एक मार्च से बेरोजगारी भत्ता मिलना स्टार्ट होने वाला है, जिसकी फुल डिटेल्स फिलहाल इस वीडियो में जानने वाले हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आपको इसी प्रकार के लेटेस्ट वीडियो लगातार मिलते रहे। सबसे पहले तो पेपर की स्किटिंग को आप देख सकते हो। राजस्थान में एक मार्च से मिलेगा बेरोजगारी भत्ता, सीएम गहलोत ने की घोषणा। राजस्थान में बेरोजगारों को एक मार्च से बेरोजगारी भत्ता मिलेगा। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने गुरुवार को इसकी घोषणा की। गहलोत ने यह राजस्थान विश्वविद्यालय छात्र संघ कार्यालय के शुभारंभ के मौके पर यह घोषणा की। उन्होंने लड़कियों को पैंतीस सौ रुपये और लड़कों को तीन हज़ार रुपये भत्ता देने की घोषणा की है। उल्लेखनीय है कि कांग्रेस ने राजस्थान विधानसभा चुनाव से पहले अपने घोषणा पत्र में कहा था कि अगर कांग्रेस सरकार में आती है तो बेरोजगारों को मासिक भत्ता दिया जाएगा। तो यहाँ पे साफ बात सामने आ रही है कि गहलोत साहब जी ने विश्वविद्यालय के कार्यालय का शुभारंभ करने के मौके पर घोषणा की है कि लड़कियों को तो तीन हज़ार पाँच सौ रुपये बेरोजगारी भत्ता प्लस लड़कों को तीन हज़ार रुपये बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा। इसमें यहाँ आप देख सकते हो युवतियों को पैंतीस सौ रुपये प्लस युवकों को तीन हज़ार रुपये बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा। लेकिन उनके लिए माननीय शर्तें क्या क्या रहेगी तो उसके लिए भी यहाँ पे डिटेल्स में दे रखा है। ग्यारह लाख बेरोजगार पंजीकृत है, लेकिन एक लाख को ही मिलेगा लाभ। ग्यारह लाख बेरोजगार है, लेकिन एक लाख बेरोजगारों को ही बेरोजगारी भत्ता मिलने वाला है। सीएम अशोक गहलोत ने शिक्षित बेरोजगारों को भत्ता पाँच गुना बढ़ाने की घोषणा की है। इसका लाभ एक लाख बे, बेरोजगारों को मिलेगा, यानी कि इनका लाभ एक लाख बेरोजगारों को ही मिलने वाला है, जबकि प्रदेश में ग्यारह लाख पंजीकृत बेरोजगार है। सीएम ने गुरुवार को राजस्थान विश्वविद्यालय छात्र संघ कार्यालय और के उद्घाटन समारोह में यह सौगात दी है। लाभ एक फरवरी 2019 से लागू होगा, लेकिन भुगतान एक मार्च से किया जाएगा। इस पर प्रतिवर्ष पाँच सौ चौबीस करोड़ रुपए खर्च होंगे, यानी कि एक फरवरी 2019 से तो लाभ का शुभारंभ कर दिया जाएगा, लेकिन मिलने मिलना शुरू हो जाएगा, लेकिन जो भुगतान होना है अकाउंट में, बेरोजगारों के अकाउंट में, वो एक मार्च से ही किया जाएगा। आगे आप देख सकते हो इसमें प्रतिवर्ष पाँच सौ चौबीस करोड़ रुपए का खर्चा वहन करना पड़ेगा राजस्थान सरकार को बेरोजगारी भत्ता देने के लिए। प्लस कांग्रेस ने घोषणा पत्र में पैंतीस सौ रुपये तक बेरोजगारी भत्ता देने का वादा किया था, जो वादा पूरा करने वाली है कांग्रेस सरकार। और यहाँ आप आगे देख सकते हो लाभ उन्हें जिनकी परिवार की वार्षिक आय दो लाख तक, यानी कि उन व्यक्तियों को बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा जिनकी वार्षिक आय, परिवार की वार्षिक आय दो लाख रुपए तक है। और आगे डिटेल्स में अक्षत योजना, राजस्थान बेरोजगारी भत्ता योजना 2012 के तहत। इस योजना का नाम है अक्षत योजना, जिसे राजस्थान बेरोजगारी भत्ता योजना 2012 में लागू किया था। इसके तहत दो लाख रुपए तक की पारिवारिक वार्षिक आय वाले स्नातक युवक बेरोजगारों को तीन हज़ार रुपये और महिला एवं विशेष योग्यजन बेरोजगारों को पैंतीस सौ रुपये प्रति माह बेरोजगारी भत्ता मिलेगा। और इसी में आगे अभी इस योजना में सत्तर हज़ार बेरोजगारों को लाभ मिल रहा है। युवाओं को छः सौ पचास रुपये व महिलाओं को और योग्यजनों को सात सौ पचास रुपये भत्ता मिल रहा है। यानी प्रेजेंट टाइम में युवाओं को तो छः सौ पचास रुपये बेरोजगारी भत्ता प्लस महिला एवं विशेष योग्यजन जिनको मिल रहा है साढ़े सात सौ रुपये, जिसको बढ़ाकर तीन हज़ार और पैंतीस सौ रुपये कर दिया गया है, जो एक मार्च से मिलने वाला है। तो दोस्तों आज की वीडियो में यही थी फिलहाल न्यूज़। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। अगली बार फिर मुलाकात करेंगे किसी इंटरेस्टिंग सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।